अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी sunday brunch recipe, जिसमें आज हम बनाने वाले हैं पनीर पराठे की रेसिपी, जो बहुत ही tasty बनेगा और झटपट से आप इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही tasty बनती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE, वीडियो को लाइक और अपने family और friends में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। पनीर पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक बोल में दो कप आटा लेना है और एक कप इसमें ऐड करना है हमें मैदा। मैदा ऑप्शनल है, आप चाहें स्किप भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर कलर के लिए, यानी कलर अच्छा है इसलिए डाल रही हूँ। आधा टीस्पून नमक, आप टोटली इसे आटे में भी बना सकते हैं। और दो टेबल स्पून यहाँ पर हमने ऑयल ले लिया है, तो ये ऐड कर देना है। रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर हम एक कप पानी लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका एक डो तैयार करेंगे। जैसे कि हम नॉर्मल रोटी का आटा लगाते हैं, सेम वैसे ही लगाना है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से पंच करना, एकदम स्मूथ सा आटा हमें एकदम इसका टेक्सचर चाहिए। ये देखिए अच्छा सा चिकना सा आटा गूंद कर तैयार हो चुका है, ये देख सकते हैं। तो अच्छे से हमने इसको पंच किया है, अच्छे से पंच लगाकर इसको गूंदा है। तो बस इसको हम सेट करने के लिए रख देंगे थोड़ी देर के लिए, तब तक यहाँ पर स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने 200 ग्राम पनीर ले लिया है। अब यहाँ पर हमें एक बोल ले लेना है और ये देखिए हमने यहाँ पर एक कद्दूकश यानी ग्रेटर ले लिया है। अब इसकी मोटी वाली साइड से हम पनीर को ग्रेट कर लेंगे, यानी कद्दूकश कर लेंगे। आप चाहे हाथों से भी बारीक बारीक ग्रेट कर सकते, तोड़ सकते हैं इसको। अब इसमें ऐड करना है दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक चॉप किए हुए, दो हरी मिर्च बारीक चॉप किए हुए। यहाँ पर हमने तीखी वाली हरी मिर्च ली है बारीक चॉप कर कर। एक मुट्ठी हरे धनिया बारीक कट किया हुआ, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर यानी कुटी हुई काली मिर्ची है, आधा टीस्पून चाट मसाला पाउडर, आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्ची और आधा टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। बस हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लेना है। तो ये स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पर हम चटनी तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने एक मिक्सी जार ले लेना है। चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, चार चार पीसेज में कट कर कर ये ऐड कर देना है। छः से सात लहसुन की कलियाँ और एक मीडियम साइज़ का प्याज, तो ये ऐड कर देना है। इसी के साथ ही यहाँ पर हम एक टेबल स्पून भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इससे तीखापन बिल्कुल भी नहीं आएगा और कलर बहुत अच्छा आएगा। तो अगर आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं है तो इसकी जगह आप एक टीस्पून रेगुलर लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं और एक टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देना है और इसका हमें एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है इस तरह से। अब इसको हम तड़का लगाना है, तो इसके लिए एक पैन ले लेना है। इसमें एक टेबल स्पून भरकर प्योर घी ऐड कर देना है। प्योर घी नहीं ऐड करना चाहते तो इसकी जगह ऑयल ऐड कर सकते हैं। और घी गर्म हो चुका है तो इसमें आधा टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देना है, वन फोर टी स्पून कलौंजी, कलौंजी चाहें आप स्किप भी कर सकते हैं, और वन फोर टी स्पून हींग।
अब अच्छे से इनको क्रैकल होने देना है। तो देखिए ज़ीरा क्रैकल हो चुका है तो इसमें हमने जो चटनी बनाकर रखी हुई थी ना पीस कर वो ऐड कर देंगे। और इसको ऐड करने के बाद ही हमें इसको कवर कर देना है ताकि ये जो हमारा प्लेटफॉर्म है वो मैसी सा ना हो। तो यहाँ पर इसमें आधा कप पानी ऐड कर दिया है, मिक्सी जार में धोकर ले लिया है और आधा टीस्पून नमक। बस अच्छे से मिक्स करना है। बहुत tasty, बहुत ही लाजवाब सी ये चटनी बनकर तैयार होती है। तो बस इसको हमें हाई फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देना है। पहले हम इसको मिक्स कर देंगे और फिर इसको हमें कवर कर देना है लिड से और इसको पकने के लिए छोड़ देना है। बीच बीच में आप देखते रहिए ताकि ये जले ना। और जब इस तरह से देखिए ऑयल सेपरेट होने लगे तब इसको हम खोल कर देखेंगे और मिक्स करेंगे। तो बस थोड़ा सा और भूनना है हमें चटनी को। अगर आपको हमारे डिफरेंट स्टाइल पराठे और टमाटर की भुने टमाटर की चटनी की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब देखिए चटनी यहाँ पर भुनने पर आ चुकी है। बस ये भुनकर रेडी हो चुकी है तो फ्लेम को हम यहाँ पर बंद कर देंगे और ये तैयार है हमारी बहुत ही tasty सी चटनी। तो अब यहाँ पर आटे को चेक कर लेते हैं। देखिए आटे को रखे हुए भी काफ़ी टाइम हो चुका है, 20 से 25 मिनट आटा अच्छे से सेट हो चुका है। बस इसको हमने थोड़ा सा और पंच कर लिया है हाथों से। अगर हाथों में चिपकता है तो थोड़ा सा ऑयल लगा लें या फिर सूखा आटा लगा लें। अब इसके हम लोई तोड़ेंगे, जितने की हम रोटी बनाते हैं ना चपाती, वैसे ही या उससे थोड़ी सी बड़ी तोड़ लें और इस तरह से इसको हमें सेट कर लेना है। तो देखिए ये हमारी रोटी के जैसी एक लोई बनकर तैयार हो चुकी है। और अब इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे तो हाथों से इस तरह से सूखा आटा लगाकर आप इसको बड़ा कर लें। और ये देखिए इस तरह से कटोरी की शेप में आ गई है। अब इसमें स्टफिंग स्टफ्ड करेंगे, जितना आप चाहें उतनी इसमें स्टफिंग ऐड कर सकते हैं, कम चाहें ज़्यादा चाहें, जैसे भी आपको अच्छा लगता हो। तो अब इसको हमें कवर कर देना है, बहुत ही ईजीली कवर हो जाएगा ये देखिए। तो बस इसकी फिर से हमें एक लोई बनाकर तैयार करनी है इस तरह से, बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी, परफेक्टली ये देखिए बनकर तैयार हो गई। तो बस एक लोई हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, एक पेड़ा बन गया है। इस तरह हमने और तीन पेड़े बनाकर तैयार करे हैं। तो देखिए अब इसको हमें बेल लेना है, इसको हमें रखना नहीं है, हैंड टू हैंड ही आप इसको बेल लीजिए। अब थोड़ा सा कट किया हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और बस इसको हमें बेल लेना है। तो इसकी साइड चेंज करेंगे, दूसरी साइड से हम इसको बेलेंगे। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब ये एक पराठा हमने बेल कर तैयार कर लिया है, हल्के हाथों से बेलना है, बहुत ज़्यादा हमने पतला नहीं करा है। ये देखिए इस तरह से, और मीडियम साइज़ रखा है। बस हल्के हाथों से आप बेलेंगे, इजीली ये बेल जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ये देखिए एक साइड से हमें इसको सेक लेना है इस तरह से, जब कलर आ जाए एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर ही हमें पराठे को फ्राई करना है, सेकना है। और देखिए फिर उसके ऊपर हम घी लगाएंगे, आप ऑयल बटर कुछ भी लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो बस इसकी साइड चेंज करेंगे और दूसरी साइड से भी हम इसमें घी ऑयल बटर जो भी है, जो भी लगा रहे हैं वो लगा दें और इसको अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे यानी सेकेंगे। तो हाई फ्लेम पर सेकेंगे। ये देखिए इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे, दबाते जाएंगे ताकि कलर एकदम अच्छा सा आए।
इस तरह से आप दबाते जाइए, इसको घुमाते जाइए, बहुत अच्छा कलर आएगा, बहुत ही अच्छी तरह से एकदम क्रिस्पी सा पराठा सिक कर तैयार होगा। तो ये देखिए एक साइड से कितना अच्छा कलर आ गया, एकदम गोल्डन सा। तो दूसरी साइड से भी हम इसी तरह इसको दबा दबा कर कलर ले लेंगे। और बस ये हमारा एक पराठा सिक कर तैयार हो चुका है। तो इसको निकाल लेना है हमें एक प्लेट में और इसी तरह हम सभी पराठे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए पराठे हमारे रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अब झटपट से इसको सर्व कर लेते हैं। तो गर्मा गर्म पराठे सर्व करने के लिए एकदम रेडी हैं। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस से सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। और सुबह breakfast में बनाइए या फिर लंच में बनाइए, बहुत पसंद आती है। बच्चों के लिए बनाइए, बड़ों के लिए बनाइए, जिस जैसे चाहें आप वैसे बनाइए, बनाइए ज़रूर और ट्राई कीजिए। और जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। और देख सकते हैं पराठे एकदम क्रिस्पी बने हैं और चटनी भी इतनी डिलीशियस बनती है, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती, बट टेस्ट में एकदम बेस्ट होती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और हाँ, मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इस वीडियो की वीडियो की जिसको भी ज़रूरत है, जिसको भी नीड है, उसको ये वीडियो मिल पाए। तो दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।